तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है और हमारे साथ सुरेश खन्ना जी हैं, जिनके पास सबसे अहम मंत्रालय है, क्योंकि अगर डॉक्टर्स नहीं होंगे तो हेल्थ सिस्टम सुधरेगा नहीं, और अगर पैसे नहीं होंगे तो हेल्थ सिस्टम तब भी नहीं सुधरेगा। तो एक कॉम्बिनेशन है, अच्छा कॉम्बिनेशन है जिसकी उम्मीद हम कर सकते हैं। आ, ख-, सुरेश खन्ना जी, सबसे ज़्यादा उम्मीदें इस बात को लेकर होती हैं कि Budget तो कम से कम इतना मिले कि हेल्थ सिस्टम सुधर जाए, दुरुस्त हो जाए। आप के पास सबसे महत्वपूर्ण दायित्व हैं, आप क्या चाहते हैं कि हेल्थ सिस्टम कैसे बेहतर होगा? क्योंकि आपके सहयोगी मंत्री अभी हमारे साथ थे, हमने पूछा कि किस तरह की चुनौती वो, आ, उससे दो चार होते हैं, तो उन्होंने कई मुद्दे रखे थे। आपको क्या लगता है कि पूरे Uttar Pradesh का जो हेल्थ का इंडिकेटर है, पैरामीटर्स हैं, वो कैसे सुधरेंगे?
हमारा विभाग है चिकित्सा शिक्षा। हमारा विभाग है चिकित्सा शिक्षा। चिकित्सा भी बेहतर हो और शिक्षा भी बेहतर हो, यही उद्देश्य है हमारा। और इस उद्देश्य पर जिस दिन से ये मंत्रालय संभाला है उस दिन से लगातार काम कर रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा मेडिकल कॉलेजेस बने, क्योंकि डॉक्टर्स की बहुत कमी है और डॉक्टर्स की कमी हर स्तर पर अखरती है। डब्ल्यू एच ओ के नॉर्म्स के हिसाब से एक हज़ार पर एक डॉक्टर होना चाहिए। इस समय जो हमारे पास डॉक्टर्स का रेशियो है वो लगभग सैंतीस सौ पर एक डॉक्टर है। तो हमारी पहली कोशिश ये है कि डॉक्टर्स ज़्यादा से ज़्यादा हों और वो डॉक्टर्स के लिए आवश्यकता इस बात की है कि मेडिकल कॉलेजेस खोले जाएं।
लेकिन महत्वपूर्ण मंत्रालय आपके पास है कि, अ, खजाना भी आप ही के पास है, तो खजाना खोल देंगे हेल्थ डिपार्टमेंट के लिए?
<laughs> हमारी कोशिश ये होगी कि जहाँ कहीं जितनी आवश्यकता हो चिकित्सा के क्षेत्र में, उसमें कोई कमी न रहे। और ये Yogi जी की सरकार का, क्योंकि हेल्थ सब्जेक्ट जो है वो प्राथमिकता वाला सब्जेक्ट है, इसलिए हमारी कोशिश ये होगी कि उसमें किसी प्रकार की कमी न रहे। और ये आपने देखा भी होगा, खाली शब्दों से नहीं, व्यवहार से भी देखा होगा कि हम इस दिशा में लगातार बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। हमने पांच मेडिकल कॉलेजेस अभी संस्था बनाकर खोले हैं। आज़ादी से लेकर और 2016 तक केवल 12 मेडिकल कॉलेजेस थे और इधर 15 मेडिकल कॉलेजेस जो हैं सात खुल गए हैं, आठ प्रक्रियाधीन हैं और चौदह का हम और रिक्विजिशन हमने भेजने की तैयारी की है।
आपकी क्षमताओं पर आपके मुख्यमंत्री को, आपकी पार्टी को और प्रदेश की जनता को पूरा भरोसा है, लेकिन ये रेयर कॉम्बिनेशन होता है। आप भी कितने मंत्रालय संभाल चुके होंगे, आपने राजनीति इतने लंबे समय से की है कि रेयर कॉम्बिनेशन है कि फाइनेंस मिनिस्ट्री और चिकित्सा शिक्षा बहुत कम होता है ऐसे। तो आपको लगता है कि इस कॉम्बिनेशन का फायदा Uttar Pradesh की जनता को ज्यादा मिलेगा? जब अगला Budget आएगा तो हम देखेंगे कि जो एक, एक मिनिमम कहते हैं कि आठ फीसदी हिस्सा टोटल Budget का हेल्थ पर खर्च होना चाहिए, और अगर आपके इस पूरे Budget को हम देखें Uttar Pradesh सरकार के, तो वो उतनी रकम अभी मिल नहीं पाती है। अब फैसला आप ही को करना है, मुख्यमंत्री को आप ही को मनाना है, या खजाने के मालिक आप ही हैं। तो इस बार हम बदलाव देखेंगे Budget को लेकर?
लोकतंत्र में खजाने का कोई मालिक नहीं होता। हम लोग तो एक,
चलिए मैं ऐसे कह देता हूं मंत्री जी कि आप कस्टोडियन हैं खजाने के।
जी हाँ, मैं कस्टोडियन हूँ। माननीय मुख्यमंत्री जी ने ये विश्वास व्यक्त किया है, लेकिन हमारे सामने एक सर्वांगीण विकास का लक्ष्य है। पूरे Uttar Pradesh को हम जहां जैसी आवश्यकता हो, खासतौर से बेसिक कम्युनिटीज की, उसमें कोई दिक्कत न हो, उसमें परेशानी न हो, ये हमारा लक्ष्य है और हम उसी दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। हेल्थ चूंकि प्राइमरी सब्जेक्ट है, प्राथमिकता वाला सब्जेक्ट है, इसलिए हेल्थ को निश्चित रूप से वरीयता देना हमारा धर्म भी है, कर्तव्य भी है, सरकार की पॉलिसी भी है।
तो जयप्रताप Singh जी सामने बैठे हुए हैं, वो खुश हो सकते हैं इस बार कि आ, हमारे वरिष्ठ सहयोगी फाइनेंस मिनिस्ट्री भी संभाल रहे हैं, चिकित्सा शिक्षा भी संभाल रहे हैं, और उनके ऊपर जिम्मेदारी है कि नीति आयोग की जो रिपोर्ट आई है हेल्थ इंडिकेटर्स को लेकर, उसमें 21 बड़े राज्यों में Uttar Pradesh का जो नंबर है वो इक्कीसवां है, यानी सबसे नीचे। जयप्रताप Singh जी आश्वस्त हो सकते हैं इस बार कि टॉप थ्री में जगह बनाने के लिए आने वाले समय में आपकी तरफ से भरपूर आर्थिक मदद मिले।
जी हाँ, मिलेगा।
मेरा आपसे एक और सवाल है कि जब एजुकेशन के रिफॉर्म्स की बात आती है तो अभी नीट कुछ लागू हुआ, उसको लेकर भी कई राज्यों में अड़चने थी। Uttar Pradesh जैसे बड़े राज्य में जो रूरल इलाके हैं जहां पर डॉक्टर्स जाना नहीं चाहते हैं, बीच में बात यह आई थी कि हम रूरल इलाकों के लिए एक अलग से एक मेडिकल कोर्स कराएं जो केवल रूरल में डॉक्टर्स को हम पोस्ट कर सकें, या बीएमएस के डॉक्टर्स को हम परमिशन दें कि वो एलोपैथिक दवाइयां भी लिख सकें। इस तरह की तमाम चर्चाएं चलती हैं। आपको लगता है कि कहीं बहुत बड़े रिफॉर्म्स की जरूरत है मेडिकल सेक्टर को इम्प्रूव करने के लिए, खासतौर पर Uttar Pradesh जैसे बड़े राज्यों को देखते हुए, क्योंकि देश की एक पॉलिसी होगी, स्वास्थ्य आपका राज्य का सब्जेक्ट है, लेकिन एक पॉलिसी तो कहीं बने कि कम से कम हालात सुधरें।
देखिए, हमने असेवित क्षेत्रों में मेडिकल कॉलेजेस खोलने का फैसला किया। साथ ही साथ हमने ये भी फैसला किया है कि डॉक्टर से दो साल का बांड भरवाया जाए ग्रामीण क्षेत्र की सेवा के लिए। और मैं समझता हूँ कि निश्चित रूप से जो हमारी ग्रामीण क्षेत्र में मेडिकल की जो कमी है, जो चिकित्सा सुविधा की कमी है, वो इस निर्णय से पूरी होगी। और सरकार का एक बहुत बड़ा Budget एक डॉक्टर को बनाने में खर्च होता है। दो साल कोई ऐसा पीरियड नहीं है कि जिसमें किसी को ऐतराज हो। हम तो दो साल का ही केवल बांड भरवाना चाहते हैं कि दो साल तक वो ग्रामीण क्षेत्र में सेवा दें और इससे जो आपने प्रश्न उठाया है उसका काफ़ी कुछ समाधान होगा।
मंत्री जी, अक्सर डॉक्टर्स ये कहते हैं कि हम इलाज भी करते हैं और हमारी जान की सुरक्षा भी नहीं होती। कई बार तोड़फोड़ हो जाती है, उन पर हमले होते हैं, अक्सर जूनियर डॉक्टर्स हड़ताल पर चले जाते हैं। आपसे कुछ देर पहले डॉक्टर्स का पैनल हमारे साथ मौजूद था, उन्होंने ये गुजारिश की है कि सरकार सुरक्षित वातावरण तो कम से कम दे दे ताकि हम भयमुक्त वातावरण में इलाज तो कर सकें। कई बार इलाज के दौरान किसी की मौत हो गई तो पूरे के पूरे परिवार या उनके रिश्तेदार मिलकर हमला करते हैं, तोड़फोड़ करते हैं, तो डॉक्टर्स असुरक्षित महसूस करते हैं। इसके लिए कोई एक मैकेनिज्म बन सकता है?
जी हाँ, हम पूरी तरह सहमत हैं कि डॉक्टर्स को सुरक्षित माहौल देना चाहिए और ये हमारी जिम्मेदारी भी है। लेकिन एक बात ज़रूर इस यहाँ पर सामने आती है, 1975 के बाद किसी ने ये हिम्मत नहीं करी कि आबादी के ऊपर बात करे। पहली बार मोदी जी ने सार्वजनिक रूप से 15 अगस्त को इस बात को स्वीकार भी किया। हम कितने ही संसाधन बढ़ाएं वो छोटे और बौने मालूम होते हैं। आज एक डॉक्टर के सामने 50 लोगों को अगर ओपीडी देखने का लक्ष्य है तो उसके सामने 250 लोग खड़े होते हैं। तो 250 लोग खड़े होने पर अब उतने ही समय में उनको 250 मरीजों को देखना है, कहीं-कहीं इससे भी ज्यादा होते हैं। जाहिर बात है कि व्यक्ति जो है वो मशीन नहीं है कि जो मशीन में अगर एक रुपए का सिक्का डालेंगे तो एक टिकट निकल आएगा। वो भी आदमी है, ह्यूमन बीइंग है। तो जब उतने ही समय में जो 50 मरीजों को देखने का समय उसमें 250, 300, 400 मरीज सामने खड़े हों तो नेचुरली एक उलझन, एक इरिटेशन, एक चिड़चिड़ापन भी पैदा हो जाता है, जो कि नहीं होना चाहिए। डॉक्टर्स को सबसे ज़्यादा संवेदनशीलता बरतनी चाहिए, सबसे ज़्यादा सिंपैथेटिक एटीट्यूड पब्लिक के प्रति होना चाहिए। आज सबसे ज़्यादा आवश्यकता इस बात की है कि हम संवेदनशील ज़्यादा हों। हमारे ही लोग इसी माहौल से सेना में जाते हैं, कोई व्यक्ति मरना नहीं चाहता, लेकिन सेना के जो ट्रेनिंग है, वहाँ के जो सेंटिमेंट्स हैं, वो जब आदमी वहाँ से धारण करके 10 साल 15 साल के बाद जब वो लौटता है रिटायरमेंट होने के बाद और दोबारा कभी बॉर्डर पे फिर भेजे जाने की आवश्यकता पड़ती है तो वो व्यक्ति खुशी खुशी जाता है। वो अपनी ज़मीन से, अपने देश से कंपैरेटिवली आम आदमी के मुकाबले में ज़्यादा प्यार करता है, उसको सुरक्षित करने का मादा उसमें ज़्यादा पैदा हो जाता है। ठीक इसी प्रकार से चिकित्सा सेवा में जो लोग आए, उनका सिंपैथेटिक एटीट्यूड कंपैरेटिवली ज़्यादा होना चाहिए, उनके अंदर कंपैरेटिवली संवेदनशीलता ज़्यादा होनी चाहिए, ये आवश्यकता इस बात की है। और हम ये करेंगे, हम इस सब्जेक्ट को अधूरा नहीं छोड़ेंगे। हम उनके अंदर संवेदनशीलता की भावना वो लोग महसूस करें कि हम दूसरे की ज़िंदगी को बचाने के लिए, दूसरे की ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए आए हैं। और मैंने अभी जो सेंट्रल काउंसिल की मीटिंग थी, उसमें भी मैंने इस बात को दोनों दिन इस बात को प्रेस करके कहा कि we should be sympathetic to everybody. हमको ज़्यादा संवेदनशील होना चाहिए, ज़्यादा सिंपैथेटिक होना चाहिए, ये हमारे व्यवहार में हो। किसी भी तरह से हमारा, हम अगर ओवर ऑक्यूपाइड हैं तो हम ओवर ऑक्यूपेंसी हमारे व्यवहार में न झलके। 50 परसेंट इलाज मरीज का डॉक्टर का मुड्ढे पर हाथ रखकर, कंधे पर हाथ रखकर उसका हाल चाल हंसकर पूछ लें तो मरीज 50 परसेंट इसी में अपने आप में राहत महसूस करता है। तो इसलिए हमारी ये कोशिश होगी हर हालत में कि वो लोग ज़्यादा संवेदनशील हों और डॉक्टर्स को सुरक्षित रखना हमारा फ़र्ज़, हमारा कर्तव्य है। हम हर चेष्टा करेंगे कि वो किसी प्रकार की कोई ऐसी बात ना हो कि जिसमें उनको असहज स्थिति को फेस करने की नौबत आए।
मंत्री जी, आपके इस जवाब में दो गंभीर सवाल छुपे हुए हैं। एक सवाल कि कभी कोई चर्चा नहीं करता कि आबादी पर लगाम लगाई जाए। दूसरा ये कि बहुत संवेदनशील होना पड़ेगा न केवल लोगों को बल्कि डॉक्टर्स को भी। दो तरह की बातें आती हैं कि जब अगर BJP के सांसद, BJP के मंत्री या BJP के नेता या BJP के सहयोगी संगठनों के नेता जब आबादी पर कंट्रोल की बात करते हैं तो वो राजनीतिक रंग लेता है, क्योंकि माना ही जाता है कि वो किसी धर्म विशेष को टारगेट करते हैं, यानी मुस्लिमों की तरफ उनका इशारा होता है। खासतौर पर मैं आपके केंद्रीय मंत्रियों की बात करूँगा, उसमें गिरिराज Singh जी के भी बयान होते हैं। तो क्यों नहीं ये एक सर्वसम्मति का मुद्दा, जैसे आपने 36 घंटे एक बहस की और आपने विधानसभा, मेरे ख्याल से हिंदुस्तान के इतिहास में शायद पहली विधानसभा हो गई जो 36 घंटे अपने गोल सेट करती है कि क्या करना है अपने राज्य में। क्या कभी आबादी के ऊपर इस तरह से 36 घंटे, 40 घंटे, 4 दिन, 5 दिन, 10 दिन या 2 दिन, 24 घंटे ही सही, चलिए ना सही 48 घंटे बहस हो सकती है कि आबादी को कंट्रोल नहीं करेंगे तो ये देश जो है वो दूसरी तरफ जा रहा है और आबादी आपके ऊपर बोझ भी बन जाएगी।
देखिए, मैं जितने दिनों से विधानसभा में हूँ, मैंने हर सत्र में विधानसभा में इस आबादी का मुद्दा ज़रूर उठाया। विधानसभा की कार्रवाई का जो रिकॉर्ड है वो इसका गवाह है, आप चाहें तो उसको देख भी सकते हैं। और हमारी कोशिश यही है कि हर हालत में prevention is always better than cure. इसलिए जितने भी हम संसाधन बढ़ाते हैं, जितने भी सेवाएँ बढ़ाते हैं, जितने अवसर बढ़ाते हैं, वो इस आबादी की वृद्धि में वो छोटे मालूम होते हैं, वो बौने साबित होते हैं। इसलिए ये एक अहम ऐसा मुद्दा है कि इसके ऊपर बहुत गंभीरता से मंथन करने की आवश्यकता है, बहुत गंभीरता से सोचने की आवश्यकता है। और अभी इस, इस एरा में देखने को भी मिला है कि जो हमारा लक्ष्य है हम उसकी तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन जो स्पीड है वो बहुत स्लो है। उसको और अधिक तेजी से महसूस लोगों को करना चाहिए, क्योंकि 1975 में एक सरकार केवल इसीलिए उस, उस, उस सरकार ने काफी कुछ इस बात के ऊपर फोकस किया और उसमें उनके तौर तरीके जो थे वो ऐसे नहीं थे कि पब्लिक उसको एक्सेप्ट कर सकती, इसलिए उसके बाद वो सरकार चली गई। उसके बाद जी की जो सरकारें आई उन्होंने किसी ने इस बात के ऊपर फोकस नहीं किया। हालाँकि आवश्यकता इस बात की है और इस पर फोकस किया जाना चाहिए। माननीय मोदी जी ने बहुत खूबसूरती से इस बात को उठाया था और हम सोचते हैं कि सभी को इस बात पर सोचना चाहिए। एक सेल्फ इम्पोज्ड डिसिप्लिन होना चाहिए कि हम अपने देश के लिए क्या कर सकते हैं। और ये मैं समझता हूं कि देश सेवा में ये सबसे बड़ा योगदान होगा अगर हम छोटा परिवार की वकालत करें, छोटे परिवार को रखने में किसी न किसी रूप से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से सहयोग करें।
आप दो बातें कह रहे हैं कि 75 में जब सरकार ने फोर्सफुली इसको लागू करने की कोशिश की तो उसका खामियाजा उन्होंने, हाँ, तौर तरीका ठीक नहीं था, खामियाजा उन्होंने भुगता, राजनीतिक तौर पर नुकसान हुआ।
तौर तरीका ठीक नहीं था। मैंने
चाइना में भी एक एग्जाम्पल है कि फोर्सफुली उसको इम्प्लीमेंट कराया गया। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि चलिए न सही पनिशमेंट बट प्रोत्साहन तो दे सकते हैं, कुछ ऐसी योजनाएँ तो चला सकते हैं कि कम से कम लोग उसकी तरफ बढ़ें।
15 अगस्त का भाषण मोदी जी का अगर आपने सुना हो तो ख़ास तौर से इस बात के ऊपर फोकस किया गया और हम समझते हैं कि आगे भी इस दिशा में कोई न कोई कदम विशेष रूप से उठाया जाएगा जिसकी एक महती आवश्यकता है। और हम महसूस करते हैं कि हम सभी लोगों को जो भी अपने देश से प्रेम करते हैं, समाज के हर व्यक्ति को इस बारे में जरूर सोचना चाहिए।
आपकी सरकार कोई पहल करेगी, ये प्रोत्साहन दिया जाएगा ऐसे लोगों को?
जी, मैंने तो कहा ना, जब हमारे प्रधानमंत्री उसको फोकस कर रहे हैं उस
मंत्री जी, आपने कहा कि संवेदनशीलता बरतनी होगी डॉक्टर्स को, लोग भी संवेदनशील हों, डॉक्टर्स के प्रति सम्मान रखें, लेकिन एक चिंता ये भी है आम आदमी जनता के मन में कि जब हम इलाज के लिए जाएँगे तो हमको पता नहीं कि कितने टेस्ट करा दिए जाएँगे, कितना पैसा हमारा खर्च हो जाएगा। आयुष्मान भारत की योजना अच्छी है, गरीबों के लिए फ़ायदा होगा, लेकिन वो व्यक्ति जो कम कमाता है, खर्च का बोझ ज़्यादा है, तो निजी अस्पताल हो सरकारी अस्पताल हो, वो एक पूरे एक दुष्चक्र में फंसा हुआ। ट्रीटमेंट के नाम पर कितने सारे ऐसे वाक्य आते हैं कि जो डॉक्टर्स के प्रति, उनके सम्मान के प्रति लोगों की आस्था को डिगा देते हैं और परेशान होते हैं लोग कि साहब इतना भारी भरकम बिल है और ये कर्ज के बोझ चल, बोझ तले वो दब जाते हैं, या फिर वो पूरे सिस्टम से उनकी जो आस्था है वो टूट जाती है। इसके लिए आप क्या करेंगे कि कम से कम टेस्ट के नाम पर जो लुटाई होती है वो बंद हो, अनावश्यक टेस्ट ना कराए जाएँ या अनावश्यक बिल ना बनाया जाए।
देखिए, आयुष्मान भारत में पाँच लाख रुपए तक के इलाज की व्यवस्था है, लेकिन इसमें एक करोड़ अट्ठारह लाख Uttar Pradesh में कवर हो रहे हैं परिवार। जो लोग इस योजना के अंतर्गत जाम नाम जिनका नहीं आ पाया, माननीय मुख्यमंत्री जी ने एक अपनी एक योजना चलाई प्रदेश की, मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना, और उसमें दस लाख छप्पन हजार लोग उस उस योजना के पात्र चिन्हित हुए हैं। अर्थात जो इस योजना में नहीं आ पाए उन लोगों को भी दस लाख छप्पन हजार परिवारों को जो मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना है उसके अंतर्गत चिन्हित किया गया, उनको भी पांच लाख रुपए तक की इलाज की सुविधा प्रदान की जा रही है। इसके अतिरिक्त मैंने एक भी व्यक्ति आपको ऐसा नहीं मिलेगा यूपी में कि जिसने मुख्यमंत्री कार्यालय को अप्लाई किया हो और विवेकाधीन कोष से उसको निराशा मिली हो। एक भी ऐसी एप्लीकेशन वहाँ से नहीं हुई कि जो खारिज होकर लौटी हो कि आपको नहीं मिल पाएगा। हंड्रेड परसेंट लोगों को विवेकाधीन कोष से जितना भी उनका एस्टीमेट होता है उसका पचास परसेंट दिया जा रहा है आज की तारीख में। तो ये सरकार पूरी तरह से संवेदनशील है इलाज के प्रति, लोग निरोगी रहें इसके प्रति, और इसके लिए किया भी है। ये छोटी बात नहीं है। अभी तक की जो सरकारें रहीं उन्होंने इतना इस शिद्दत के साथ, इस गंभीरता के साथ इसको नहीं लिया, और हम उसको ले रहे हैं। लोगों, लोग इलाज कर रहे हैं, इलाज लोगों का हो रहा है और लोग उससे रोग से निजात भी पा रहे हैं। लेकिन पूरे सोसाइटी के मानसिकता को ओवरनाइट नहीं बदला जा सकता।
जो मैंने संवेदनशीलता की बात कही, वो संवेदनशीलता होनी ही चाहिए। और सुरक्षा तो हमारी ज़िम्मेदारी है, हम उससे बचना भी नहीं चाहते। ये प्रा, प्राथमिकता है हर हालत में और पब्लिक परसेप्शन यह है कि हम इस सरकार में पहले की सरकारों के मुकाबले ज़्यादा अधिक सुरक्षित हैं, ज़्यादा अपने आप को सेफ़ महसूस करते हैं और इसीलिए इन्वेस्टर्स Uttar Pradesh में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। इन्वेस्टर्स वहीं इन्वेस्ट करना चाहते हैं कि जहाँ पर उनके लिए अनुकूल माहौल हो, अनुकूल वातावरण हो।
मंत्री जी, आप बहुत बेबाकी से और साफ पाक तरीके से आप बात रखते हैं। मैं एक बहुत अहम सवाल आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आपके पास एक महकमा है जिस पर उम्मीदें टिकी है लोगों की, चिकित्सा शिक्षा, लेकिन जो मेडिकल कॉलेजेस हैं आपके, जहाँ पर एजुकेशन का सिस्टम है, उसमें सबसे ज़्यादा जो कमी है वो है प्रोफेसर्स की, टीचिंग स्टाफ जो है 70 परसेंट की कमी है। आप आंकड़े दुरुस्त कर सकते हैं। 22 करोड़ से ज़्यादा की आबादी वाला प्रदेश है। मैं आपसे जानना चाहता हूं कि इस मंत्रालय को मिलने से पहले और इस मंत्रालय के मिलने के बाद आपके ओपिनियन में कोई बदलाव आया है कि जो ढांचा मौजूदा सिस्टम है वो दुरुस्त है, या अभी आपको लगता है कि बहुत लंबा सफर तय करना है, क्योंकि इससे व्यवस्था से काम नहीं चलेगा, क्योंकि आबादी बहुत बड़ी है आपकी, जिस तरह से आपको पूरा सिस्टम खड़ा करना है प्रदेश के लिए।
देखिए, डॉक्टर्स ओवरनाइट नहीं पैदा किए जा सकते। डॉक्टर्स को पैदा करने के लिए एक certain course medical council of India ने निर्धारित किया। पीरियड भी उनके कंसल्टेशन से ही निर्धारित होता है। तो उनके नॉर्म्स के आधार के ऊपर हम साढ़े चार साल एमबीबीएस और उसके बाद तीन साल का कम से कम पीजी कोर्स, तो ये इतना मिनिमम तो है ही, तो इसको हम मिनिमाइज नहीं कर सकते, ये हमारे क्षेत्राधिकार में नहीं है, करना भी नहीं चाहते, क्योंकि जब हम सुपर स्पेशलिटी का बनाना चाहते हैं तो निश्चित रूप से कि हमको उसके हिसाब से प्रोफेसर्स तैयार करने होंगे। और हम लगातार, हमने जिस दिन से हम इस इसके पहले भी पीजीआई में चाहे सीट्स बढ़ाने की बात हो, संवेदनशीलता की बात हो, आज भी हम 60 का हमारी कोशिश है कि 60 की 210 हमारे ट्रामा में हो जाए पीजीआई में बेड्स, और 500 बेड्स कम से कम और बढ़ जाएँ ताकि लोगों को बाहर वापस न जाना पड़े। लेकिन उसके लिए हम डॉक्टर्स को फैसिलिटेट करेंगे, कोशिश ये करेंगे किसी तरीके से कि हमारे डॉक्टर्स हमारे यहाँ पढ़ के हमारे यहाँ ही Uttar Pradesh में सेवा करें और उनकी जो फैसिलिटी है बाकी के मुकाबले में किसी प्रकार से कम न हो, हम उनको फैसिलिटेट करेंगे, उनकी जो सुविधाओं का पूरी तरीके से ध्यान रखें।
मंत्री जी, एक और आ, सवाल आता है कि अक्सर हमने देखा है कि जो रेजिडेंट डॉक्टर्स होते हैं, जूनियर डॉक्टर्स होते हैं, आ, वो जब अपनी ट्रेनिंग के दौरान कई बार ऐसी समस्याओं से रूबरू होते हैं जो उनको हड़ताल पर जाने के लिए मजबूर कर देती है। उनके हॉस्टल्स की व्यवस्था बहुत अच्छी नहीं रहती है। कई बार वो कहते हैं कि जो लिविंग कंडीशन है बहुत ख़राब हैं। अभी हम कुछ डॉक्टर्स हमारे साथ जुड़े हुए थे, उन्होंने कहा कि जहां डॉक्टर्स के लिए बनाए गए जो घर हैं या सरकारी जो व्यवस्था है वो इतनी लचर, इतनी ख़राब हो गई कि वहाँ कोई रहना नहीं चाहता। तो अब आप इसको थोड़ा दुरुस्त करेंगे?
हमारा ध्यान उस पर है पूरा।
और जो यंग डॉक्टर्स हैं उनके लिए आप क्या कहना चाहते हैं? आपने कहा कि संवेदनशीलता ज़रूरी है, कम से कम दो साल का आप बॉन्ड भरवा रहे हैं कि दो साल रूरल इलाकों में वो काम करें, लेकिन उनकी भी अपेक्षाएं सरकार से हैं कि सरकार उनकी समस्याओं को मानवीयता के आधार पर हल करे, प्राथमिकता के आधार पर हल करे, क्योंकि जहां जाते हैं वहां वो साधन नहीं है उनके, या रहने के अच्छे व्यवस्थाएं नहीं है, या बहुत सी मुश्किलें उनके सामने हैं, तो उनको कम से कम संवेदनशीलता के साथ सुना तो जाए।
सुना भी जाएगा और उनके साथ पूरी सहानुभूति रखी जाएगी। मैंने कहा ना कि हम उनको फैसिलिटेट करेंगे।
मैं मंत्री जी आपसे ये जानना चाहता हूं कि आपने कोई टारगेट सेट किया अपने लिए, क्योंकि सेल्फ एक असेसमेंट होता है आपका कि आपके पास जो विभाग है उसको मुझे यहाँ तक लेके जाना है। हेल्थ इंडिकेटर्स के हिसाब से अगर आप बात करें, नीति आयोग की रिपोर्ट की बात करें,
अगर आप मेरी पहली लाइन पे गौर करें तो हमारा उद्देश्य यह है कि चिकित्सा भी बेहतर हो और शिक्षा भी बेहतर हो।
हम्म, हम्म।
अब किस इस हद तक ले जा सकते हैं ये तो समय बताएगा, लेकिन मैं समझता हूं कि मेरी अपनी राजनीतिक जीवन का ये अनुभव है कि सही करने में परेशानियां कम आती हैं, जिग-जैग करने में, किसी चीज को शिथिल करने में, नियमों के खिलाफ चलने में, बहुत ज़्यादा परंपराओं को तोड़ने में परेशानियां ज़्यादा आती हैं। इसलिए हम सही के करीब रहना चाहते हैं और जिन जो समस्याएं आप बता रहे हैं इनसे हम पूरी तरीके से वाकिफ हैं। अभी तक मेरे सामने ऐसी कोई समस्या नहीं आई जो आपने उठाई हो और जिससे हम नावाकिफ हों या उसके प्रति मेरा ध्यान न हो। तो पहली स्थिति तो यही है कि हमारा पूरा ध्यान भी है और हम मन से करना चाहते हैं। लोग भरोसा भी करते हैं इस बात को और मेरे मुंह से जो निकले वो पूरा ज़रूर हो, ये अभी तक का मेरा अपना संकल्प रहा। ये वादा मेरा मुझसे अपने आप से है।
मंत्री जी, अक्सर ये कहा जाता है कि भ्रष्टाचार का इलाज अगर कहीं है तो पॉलिटिकल सिस्टम के पास है, और कहते हैं कि पॉलिटिकल सिस्टम ही उसको दुरुस्त कर सकता है, लेकिन पूरे मेडिकल क्षेत्र में तमाम तरह की जो पूरी बीमारियां हैं वो भ्रष्टाचार से एक बहुत बड़ी बीमारी को माना जाता है कि भ्रष्टाचार एक बहुत बड़ी बीमारी है। आप कभी दो चार हुए हैं, आपको लगता है कि सिस्टम को दुरुस्त करने के लिए इस भ्रष्टाचार को भी खत्म करना पड़ेगा? क्योंकि आप इलाज लोगों का करना चाहते हैं, लोगों को बेहतर इलाज देना चाहते हैं, लेकिन जो सिस्टम इलाज करने के लिए बनाया गया वो सिस्टम ही दीमक उसमें लग गई है भ्रष्टाचार की।
देखिए, हर स्तर पर न्याय हो। आपके सवाल का जवाब यही है कि हर स्तर पर न्याय हो, और जब हर स्तर पर न्याय होगा तो इसको हम मिनिमाइज कर सकते हैं। ये एक ऐसी समस्या है, एक ऐसी बात आपने उठाई है कि जो लोगों के दिलो दिमाग को सबसे ज़्यादा प्रभावित करती है, और बहुत बहुत सी चीज़ों का पर हम अचीवमेंट इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि इस समस्या से बहुत से लोग ग्रसित हो चुके हैं। मैं सोचता हूं कि अगर हर स्तर पर न्याय हो तो इसको मिनिमाइज किया जा सकता है, और हमने महसूस किया है डिले डिफीट्स द जस्टिस, ये अंग्रेजी की एक सूक्ति है। और जहां कहीं पर भी इस प्रकार की स्थिति हो, जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि आबादी एक हमारे सामने समस्या है, और ये जो आपने प्रश्न उठाया ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है हमको टारगेट अचीव करने में। लेकिन हमारी कोशिश रहेगी कि अगर हर स्तर पर न्याय की हम प्रक्रिया को दोहराते हैं, उसको पूरी तरीके से पालन करने की कोशिश करते हैं, तो इस समस्या को मिनिमाइज किया जा सकता है।
मंत्री जी, एक और बड़ी चुनौती रहती है कि जब आप मंत्री हैं, आप राजनीतिक व्यवस्था से जुड़े हुए हैं, आपसे लाखों लोग जुड़े रहते हैं, आपकी पार्टी से करोड़ों लोग जुड़े हुए हैं। अक्सर देखा जाता है कि जो बड़े डॉक्टर्स हैं, सुपर स्पेशलिटी के जो एक्सपर्ट्स हैं, जो अपने अपने डिपार्टमेंट के, अपने अपने क्षेत्र के, वो छोटी जगहों पर जाना नहीं चाहते क्योंकि व्यवस्थाएं उनके मुताबिक नहीं होती हैं। अब आपने संख्या बढ़ाई है मेडिकल कॉलेजेस की, नेचुरली आप उस दिशा में आगे बढ़ेंगे, लेकिन आपको क्या लगता है कि पॉलिटिकल सिस्टम भी कहीं जिम्मेदार है कि पूरी व्यवस्था को वो खुद ही बीमार कर देते हैं? क्योंकि लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए, हर गरीब को उतना ही अच्छा इलाज मिला जितना अमीर को मिलता है। अमीर के पास पैसे हैं, वो कहीं भी इलाज करा सकता है, लेकिन गरीब के पास व्यवस्था नहीं है। हालांकि सरकार लेकर आई, आयुष्मान लेकर आई, आपकी सरकार की अपनी योजनाएं हैं, लेकिन 22 करोड़ की आबादी को कवर करना तमाम एक व्यवस्थाओं का एक बहुत बड़ा संसाधन आपको चाहिए। आपने बार बार कहा कि आबादी एक बड़ी चुनौती है, भ्रष्टाचार एक बड़ी चुनौती है। कैसे अपने व्यवस्था को आप दुरुस्त करेंगे कि डॉक्टर्स कम से कम हर डिस्ट्रिक्ट में कुछ 10-5 बड़े डॉक्टर्स तो अवेलेबल हों, ताकि लोगों को ना तो Lucknow भागना पड़े ना दिल्ली भागना पड़े?
अगर व्यक्ति संवेदनशील होगा, सिंपैथेटिक होगा, देखिए न्याय के ऊपर संवेदनशीलता है। किसी कोर्ट में कोई जजमेंट होता है तो पहले व्यक्ति को कन्विक्ट किया जाता है अगर दोष सिद्ध होता है, और उसके बाद सेंटेंस के ऊपर उसको सुना जाता है। अर्थात उसकी पारिवारिक परिस्थिति, उसकी जिम्मेदारियाँ, उसकी अपनी फ़िज़िकल कंडीशन क्या है, इसके ऊपर उसको सजा सुनाई जाती है। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अगर संवेदनशीलता हो, सहानुभूति रखने वाला व्यक्ति हो, मन से दूसरों के प्रति हमदर्दी हो, बोझ न टाले, तो वो ऐसी किसी भी परिस्थिति को फेस कर सकता है कि जो, ये तो बहुत छोटी बात है कि हम दूरस्थ क्षेत्रों में उनके लिए व्यवस्था करते हैं और अब तो जितनी भी हमारी टाउन एरियाज हैं वो भी डेवलप हो रही हैं। Yogi जी की सरकार में हर साल में एक टाउन एरिया को बकरा बराबर डेवलप किया जा रहा है। एक साल में पचहत्तर टाउन एरिया डेवलप होंगी, दूसरे साल में फिर पचहत्तर होंगी। पाँच साल का पूरा प्रोग्राम जब मैं नगर विकास में था तो हमने बनाया था कि उनकी आबादी के हिसाब से उनको हम पैसा देकर वहाँ सारी बेसिक कम्युनिटीज को हम उपलब्ध कराएँगे। और ये चल रहा है ये कार्यक्रम, हर जिले में दो दो टाउन एरियाज को डेवलप किया जा रहा है ताकि वहाँ पर बेसिक सुविधाएँ मिल जाएँ। और डॉक्टर्स अगर सहानुभूति रखने वाले होंगे, संवेदनशील होंगे, तो वो उस, उन सुविधाओं को रहते हुए वो एडजस्ट कर सकते हैं अपने आप को, इतनी सुविधाएँ होंगी। और मैंने इसीलिए इस बात की भी व्यवस्था की है कि भाई दो साल का बांड जो है वो उन्हें इस बात के लिए कंपलसरी हो कि दो साल तक वो ग्रामीण क्षेत्र में जाके सेवा करें। और अब तो हम जब शहरों में फैसिलिटीज़ बढ़ रही हैं तो मैं समझता हूँ कि उस माहौल में भी उनको एडजस्ट करना चाहिए, प्रश्न संवेदनशीलता का ही है।
इसी से मैं इसी संवेदनशीलता के मुद्दे पर मैं आपसे कह रहा हूँ कि बहुत से समाज में ऐसे डॉक्टर्स भी हैं जिन्होंने आदर्श स्थापित किया है, ना वो ज़्यादा फीस चार्ज करते हैं, ना ज़्यादा वो खर्च करवाते हैं मरीजों का, और बहुत आ, आप कहें साइंटिफिक तरीके से सस्ता इलाज भी करते हैं।
जी।
ऐसे डॉक्टर्स संवेदनशीलता जिनके पास है, जिनके पास न्याय है, जिनके पास पूरी अपनी एक सोच है, ऐसे डॉक्टर्स को क्या सरकार सम्मानित करके उनका इस्तेमाल करे बाकी डॉक्टर्स को संवेदनशील बनाने में, ऐसी कोई व्यवस्था?
करते हैं, हैं। सम्मानित भी करते हैं और उनकी अपनी ख्याति, उनका अपना काम देखिए, सेवा जो है वो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों रूप में प्रतिफलित होती है। सेवा कहीं जरूरी नहीं कि केवल प्रत्यक्ष रूप से ही प्रतिफलित हो। अगर कोई व्यक्ति संवेदनशीलता के साथ सेवा भाव से किसी का इलाज करता है तो उसके बदले में तो उसको पैसा मिलता ही है, साथ साथ ख्याति भी मिलती है, और ख्याति की उम्र डॉक्टर की उम्र से लंबी होती है। डॉक्टर चले जाते हैं, ख्याति बाद तक उनका काम करती है, बाद तक उसका पीछा करती है। लोग उसको कोट करते हैं कि फलाने डॉक्टर थे, वो ज्यादा बेहतर तरीके से देखते भी थे, इलाज भी करते थे, और उनको एक आदर्श मानकर, एक रोल मॉडल मानकर उनके जैसा बनने की प्रेरणा भी देते हैं। ऐसा भी होता है। तो इसलिए ख्याति ज्यादा महत्वपूर्ण है। मैं इस बात के ऊपर विशेष रूप से बल देना चाहता हूं, और जिन लोगों ने किया है उन लोगों ने अपने जीवन में अपने परिवार के लिए, वो, वो ख्याति उनके परिवार के भी काम आती है, उनके समाज के भी काम आती है, और पूरी डॉक्टर्स बिरादरी के काम आती है। तो इसलिए डॉक्टर्स को इस बात के लिए विशेष सोचना चाहिए कि उनकी ख्याति की उम्र उनकी उम्र से लंबी होती है।
आपने ठीक कहा। और हम मीडिया, हमारा एक दायित्व है कि आप जिन लोगों को ऐसे सम्मानित करेंगे हम उनको पूरे Uttar Pradesh की आबादी तक पहुंचाने के लिए एक माध्यम बनना चाहते हैं, और हम आप के सहयोगी भी बनेंगे इस काम में। जो अच्छे डॉक्टर्स हैं, जो संवेदनशील है, जो न्याय करते हैं, जो आ, कम से कम खर्च में लोगों का इलाज करते हैं, उनकी घर घर पब्लिसिटी हो, उनकी ख्याति हम बढ़ाने में मदद करें। तो हम चाहेंगे कि हम मीडिया की भूमिका निभाएं और हम आपको आश्वस्त करते हैं कि हम ऐसे डॉक्टर्स को प्रदेश की जनता के सामने ज़रूर उनका एक सम्मान करें। और मैं आपसे मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप अपेक्षा रखते हैं युवा डॉक्टर्स से, जो पीढ़ी है जिसने आदर्श स्थापित किए हैं, और नए Uttar Pradesh में जो हम कहते हैं फिट है यूपी तो हिट है यूपी, हम ये मानते हैं कि अगर आप पूरा प्रदेश स्वस्थ है तो यूपी आगे बढ़ेगा।
ये बहुत अच्छा है।
तो आपके टारगेट क्या होंगे आने वाले जो ढाई साल आपका कार्यकाल बाकी है आपकी सरकार का, छः महीने पहले आप चुनाव में चले जाएंगे, तो आने वाले समय में आपके डिपार्टमेंट का, खासतौर पर हेल्थ की हम बात कर रहे हैं, चिकित्सा शिक्षा और मेडिकल एजुकेशन की बात मैं करूं, तो क्या टारगेट होगा आपका मंत्री जी कि आप कहां देखना चाहते हैं Uttar Pradesh को?
देखिए, जितने भी हमारे सामने जो एग्जिस्टिंग कॉलेजेस हैं उनमें जो बेसिक आवश्यकताएं हैं उनकी पूर्ति हो पहले चरण में, और किसी भी प्रकार से जितना उनके पास पैराफर्नीलिया है, जितनी उनकी इलाज की क्षमता है, उसको पूरी तरीके से वो क्षमता यूटिलाइज हो। और साथ ही साथ हम इस बात पर विशेष रूप से जोर देंगे कि व्यक्ति को इलाज के लिए मजबूर क्यों होना पड़े, वो माहौल बनाने की कोशिश की जाए। जिस प्रकार से मोदी जी ने स्वच्छता को गांधी जी के बाद विशेष फोकस किया और 2014 में जिस समय लाल किले से उन्होंने इस बात का आह्वान किया था शौचालय बनाने का, स्वच्छता का, उस समय बहुत से लोगों ने अपने अपने तरीके से उसके ऊपर कमेंट किए थे, लेकिन आज वही लोग उसको मन से स्वीकारते हैं और एक स्वच्छता का माहौल पूरे देश में, पूरे प्रदेश में बना है। और हमने भी महीने के पहले शनिवार को इस बात के लिए कोशिश की कि महीने के पहले शनिवार को स्वच्छता का एक अभियान चलाएं। और हमारा काम झाड़ू उठाना नहीं है, लेकिन लोगों की झिझक दूर करना हमारा काम है। लोगों की शर्म दूर हो कि अगर एक दिन कहीं सफाई कर्मचारी ना आ पाए तो हम अपने घर का दरवाजा और अपने घर के बाहर की बैठक और आंगन स्वयं साफ कर सकें। एक माहौल बनाने की आवश्यकता है और 70 परसेंट बीमारियों की जड़ इस गंदगी है। अगर हम स्वच्छता के माहौल में रहते हैं तो हम गंदगी तमाम तरीके की, डेंगू है, चिकनगुनिया है, मलेरिया है, डिफरेंट टाइप का वायरल है, ये तमाम बीमारियों से निजात मिल सकती है। और इसका एक माहौल बनाने की आवश्यकता है, जो कि बहुत कुछ बनाया गया पांच साल में। हमने 36 रैलियां की केवल स्वच्छता के क्षेत्र में। जो व्यक्ति इसको बहुत तरीके से अपने जीवन में इसको अडॉप्ट नहीं करते थे, उन लोगों तक भी ये बात पहुंची है। और ये एक ऐसा विषय है कि हम इलाज के लिए ज़रूरी है कि उसका बचाव पहले करें, और बचाव के लिए सबसे ज़्यादा आवश्यक है कि हम स्वच्छता का वातावरण पूरे प्रदेश में बनाएं, ये भी हमारे टारगेट में है। और लोगों को इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा ट्यूटर करें, ज़्यादा से ज़्यादा कन्विंस करें, और इसके लिए जितने भी आवश्यकता होगी इसको फैसिलिटेट करने की, वो हम सब कुछ करेंगे। और डॉक्टर्स की जो कमी है उस पर भी हम फोकस कर रहे हैं कर रहे हैं। हमने विभिन्न तरीके और भी बहुत सी चीज़ों का हमने एक्सरसाइज की है, लेकिन उस होमवर्क की यहाँ पर आवश्यकता नहीं है बात करने की। लेकिन हम पूरी मनोयोग से ये चाहते हैं कि हम जितनी भी हमारे पास जो भी इक्विपमेंट्स हैं, जो भी हॉस्पिटल्स हैं, जो मेडिकल कॉलेजेस हैं, वो लोगों की ज़िंदगी को बेहतर बनाने में, लोगों को निरोगी रखने में सहायक हों, और जिस बात की उनको आवश्यकता होगी वो उसको हम प्रथम दृष्टया पूरा करेंगे।
मंत्री जी, मेरा आखिरी सवाल है, आ, जो मेडिकल एजुकेशन है वो लोगों की पहुंच से बाहर ना हो। आपने कहा कि बहुत पैसा खर्च करना पड़ता है एक डॉक्टर को बनाने में, सरकार को जो सरकारी मेडिकल कॉलेजेस हैं उनकी फीस लोग अफोर्ड कर सकते हैं, लेकिन प्राइवेट बहुत बस से बाहर है कई लोगों के, या वो किसी दायरे में नहीं आते हैं। आप क्या सोचते हैं इस बारे में, क्या होना चाहिए?
देखिए, जो लोग वैसी बैकग्राउंड से आते हैं, जो लोग फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा एफ्लुएंट फैमिली से नहीं है, उन लोगों के लिए हम ये सोचते हैं कि वो लोग मेडिकल में सिलेक्ट तो हो गए, तो बाकी जिस क्षेत्र में भी वो रहें तो वो अपने ज्ञान को बांट कर ही वो स्वयं भी संतुष्टि हासिल कर सकते हैं, धनोपार्जन भी कर सकते हैं और लोगों को उस तरीके की शिक्षा भी दे सकते हैं। हम इसके ऊपर एक होमवर्क कर रहे हैं कि जो डॉक्टर्स में सिलेक्ट हो गए फर्स्ट ईयर एमबीबीएस में, सेकेंड ईयर एमबीबीएस में, वो अपने आगे की जनरेशन को प्रेरित करने के लिए उनके पास जो फाइनेंशियल उनकी स्थिति है, जो कमजोर बैकग्राउंड से आए, उनकी स्थिति भी मजबूत हो सकती है केवल ज्ञान को बांट के, कम पैसे में। क्योंकि जिस प्रकार से अगर कोई व्यक्ति आज मेडिकल की कोचिंग करने जाए तो उसको बहुत पैसा खर्च करना पड़ता है, और जो practically first year, second year और थर्ड ईयर एमबीबीएस में है, वो एक घंटा और दो घंटा निकाल सकते हैं, और उस एक घंटे और दो घंटे में वो अगर लोगों को ट्यूटर करेंगे, लोगों को पढ़ाएंगे, तो कम पैसे में वो लोग पढ़ भी जाएंगे और डॉक्टर्स के लिए जो जरूरतमंद हैं, जो पढ़ रहे हैं, उनको भी एक सपोर्ट मिल जाएगा।
मंत्री जी, एडमिशन तो हो जाएगा, नीट भी पास कर लेंगे, डॉक्टर सपोर्ट कर देंगे, लेकिन जब एडमिशन लेने जाते हैं तो फीस बहुत महंगी है, कैसे करेंगे?
देखिए, हम ओवरनाइट सोसाइटी के ट्रेंड को नहीं बदल सकते। ये एक ऐसी समस्या है कि जिसका हल हम अभी तक नहीं ढूंढ पाए। जब से हमने विभाग लिया है तो हमारे पास एक ही ये समस्या ऐसी है कि जो आपने अभी उठाई, जिसका अभी तक मेरे पास हल नहीं है, क्योंकि उनका कैरियर उनके हाथ में होता है।
आप न्याय
वो जी,
न्याय कब तक कर पाएंगे आप? न्याय कब तक कर पाएंगे आप?
अब ये तो वक्त बताएगा, मूल्यांकन करने वाले दूसरे लोग होते हैं। लेकिन एक शायर ने कहा था ना कि मंजिल मुझे मिले न मिले इसका गम नहीं, मंजिल के जुस्तजू में मेरा कारवां तो है।
देखिए, समापन के लिए इससे बढ़िया कुछ नहीं हो सकता है, क्योंकि मंत्री जी को आगे के कार्यक्रम में जाना भी है। अभी हमारे पास पाँच मिनट है, आपने दो आ, दो बजे तक का वक्त दिया था। मंत्री जी, चलिए मैं दूसरी तरफ से इसको पूछ लेता हूं। आप मंजिल की तरफ बढ़ रहे हैं और हम आप के लिए सब मिलकर दुआ करेंगे, पूरा Uttar Pradesh दुआ करेगा कि आप बढ़ें इस दिशा में और मजबूत करें इस पूरी मेडिकल एजुकेशन व्यवस्था को। क्या आप आम जनता से कंट्रीब्यूट करके जो बड़े पैसे वाले लोग हैं वो इस दिशा में कंट्रीब्यूट करें, कोई कॉर्पस बन जाए कि जो गरीब बच्चे हैं जो किसी भी व्यवस्था के तहत नहीं आते, जो किसी छात्रवृत्ति के दायरे में नहीं आते हैं, जो सेल्फ फाइनेंस की कैटेगरी में आते हैं, उनको सस्ती मेडिकल एजुकेशन मिले। और आपने कहा कि एक बहुत अच्छी बात है कि जो एमबीबीएस के फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं, अगर वो समय देते हैं ऐसे बच्चों को तो कोचिंग का पैसा वो बचा सकते हैं। और हम उम्मीद करते हैं कि जो दर्शक हमारे ज़रिए कार्यक्रम देख रहे होंगे, मंत्री जी की बात सुन रहे होंगे, वो इस दिशा में सोचेंगे भी और हम इसके लिए कोशिश भी करेंगे कि ये पूरे प्रदेश में जाए ये बात। मंत्री जी, कहीं ऐसा कोई कॉर्पस बन सकता है कि जो बच्चे मेडिकल एजुकेशन लेना चाहते हैं, जो आर्थिक तौर पर कमज़ोर हैं और जो सरकार की किसी स्कीम के दायरे में नहीं आते हैं, उनके लिए आप कोई कॉर्पस बना दें और फिर धीरे धीरे आप अपनी मंजिल की तरफ बढ़ें, लोगों को मनाएं कि भैया न्याय करिए, आप पैसा थोड़ा कम कमाइए लेकिन न्याय जरूर करिए।
देखिए, बड़े पैमाने पर तो ऐसा नहीं है, लेकिन स्थान स्थान के ऊपर जो सक्षम लोग हैं वो शिक्षा के दान को ज़्यादा महत्व कर देते हैं। लोगों की प्रारंभ से ऐसे हैं लोग हैं, बहुत से फाउंडेशंस ऐसे हैं जिसको हम जानते हैं व्यक्तिगत रूप से, बहुत से ऐसी बिजनेस क्लास हैं कि जो लोग कहीं दस लोगों की, बीस लोगों की बच्चों की फीस देते हैं, अभी भी है सोसाइटी में। और ये सोसाइटी हमारे वहाँ दान की व्यवस्था शुरू से बहुत मजबूत है। और गीता में तो सत्रह सत्रहवें अध्याय में खासतौर से इस बात को कहा भी गया है कि दान के साथ दक्षिणा की भी महत्व है, यानी कि दान दें और वो मालूम न हो, एहसास न हो, सात्विक दान वही है। और उसके बाद दक्षिणा देकर ये एहसास न हो कि हमारा है ये, हमने दिया है। तो दान की परंपरा बहुत अच्छी है, मजबूत है, लेकिन बड़े पैमाने पर तो इस प्रकार का ऐसा कोई लक्ष्य नहीं है। लेकिन छोटे-छोटे स्थानों के ऊपर जहां जैसी आवश्यकता हो वहां पर इस प्रकार का कार्पस भी बनना चाहिए और लोगों को इस प्रकार के लोगों को सहयोग भी करना चाहिए, करते भी हैं लोग। लेकिन अगर इसको प्रोपोगेट किया जाएगा, इसको हाईलाइट किया जाएगा तो ये बढ़ सकता है। हम इस पर विश्वास करते हैं और इस पर आपने चूंकि ध्यान दिलाया है तो इस पर गंभीरता से मनन करेंगे।
मंत्री जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बहुत बेबाकी से आपने तमाम सवालों के जवाब दिए जो आ, कम से कम आम लोगों के आ, काम आएंगे। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप जिस तरह से मंजिल की तरफ बढ़ रहे हैं कामयाब ज़रूर होंगे और हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you.